प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नेदिली में मुखे सचिवों के राष्टी सम्मेलन की अधश्यता कर रहे हैं तीन दिन का यह सम्मेलन कल शुरू हुआ सम्मेलन में राज्यों के साथ भागी दारी के साथ तीवर और सतत आर्थिक विकास हासिल करने पर विशेष ध्यान दिया जाएगा केंद्र सरकार, मुखे सचिवों और राजियों और केंद्र शासित प्रदेशों के अन्य वरिष्ट अतिकारी तथा संबंदित विश्यों के विशेशग्य समेथ 200 से अधिक प्रतिभागी सम्मिलन में भाग दे रही है यह सम्मिलन विकास और रोजगार स्रिजन तथा समावेशी मानव विकास पर जोर देते हुए विक्सित भारत का लक्ष प्राप्त करने के लिए सहयोगी कारी योजना पर आधार तियार करेगा केंद्र और राजसरकारों के बीच भागेदारी को और बढ़ावा देने की दिशा में यह एक अन्य प्रमुख कदम होगा सम्मिलन के दौरान छे चर्नित विशों पर चर्चा की जाएगी सम्मिलन की कारे सुची 150 बैठकों और वर्चुल परामर्ष बैठकों में सघन विचार विमर्ष के बाद तैकी गई है मुख्य सचीवों का पहला सम्मिलन पिछले वर्ष जून में धर्मशाला में आयोजित किया गया था